नमस्कार, आपके साथ मैं हूं नलिनी पांडे। एक फिल्म आई थी स्त्री और उसका सीक्वल स्त्री 2 हाल ही में रिलीज हुआ है। फिल्म में हीरो का रोल निभाया है राजकुमार राव ने, जो एक tailor, एक दर्जी होते हैं और महिलाओं के कपड़े सिलते हैं। लेकिन खास बात यह है कि फिल्म में हीरो बिना नाप लिए सिर्फ देखकर महिलाओं के शरीर का नाप ले लेता था। दर्शक इस सीन पर हंस पड़ते थे। लेकिन अब एक ऐसा आदेश आया है जिसके मुताबिक अब पुरुष tailor महिलाओं का नाप नहीं ले पाएंगे और यह आदेश जारी किया है यूपी राज्य महिला आयोग ने, जिसका कहना है कि ऐसी शिकायतें आ रही हैं कि पुरुष tailor जब महिलाओं का, लड़कियों का नाप लेते हैं तो बैड टच करते हैं या फिर उनके वीडियो बनाकर वायरल कर देते हैं। ऐसी शिकायतों से बचने के लिए अब tailors शॉप में महिलाओं के नाप लेने के लिए महिला को ही रखना होगा।
महिलाओं के कपड़े सिले जाते हैं, आप उसमें भी मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि कम से कम 90% बुटीक ऐसे हैं जहाँ पुरुष ही tailor हैं, जो tailor हैं वही मेजरमेंट करते हैं। वहाँ से इतनी सारी शिकायतें आती हैं बैड टच करने वाली, क्योंकि सभी की अलग अलग फितरत होती है। तो वो भी यही बात है कि बच्चियां हैं घर में नहीं बताएंगी, महिलाएं घर में नहीं बताएंगी, क्योंकि उनके पास कोई और ऑप्शन है नहीं। अगर उन्होंने उस tailor के कपड़े को सिलवा के ही अच्छा लगता है तो वो उसी से सिलवाएंगी और वो सारी चीज़ें बर्दाश्त भी वो कर रही हैं। तो मैंने ये कहा कि अगर tailor रखना चाहें आप रखिएगा, लेकिन मेजरमेंट के लिए आप लड़की रखिएगा। वहाँ जो महिला का मेजरमेंट लेगी वो लड़की होगी वहाँ।
वहीं दूसरी ओर जिम में भी महिलाओं के लिए अलग से महिला ट्रेनर रखने का प्रस्ताव दिया गया है। 28 अक्टूबर को हुई आयोग की एक मीटिंग में महिलाओं की सुरक्षा और उनके अधिकारों के संरक्षण को लेकर सभी जिला अधिकारियों को महिला gym, yoga centre, school, boutique centre और कोचिंग सेंटर्स पर महिलाओं और बालिकाओं की सुरक्षा और सम्मान को सुनिश्चित करने के लिए निर्देश दिए गए थे और अब यह आदेश दे दिए गए हैं। अब सवाल यह है कि आखिर यह आदेश कितना फायदेमंद साबित होगा। कुछ लोगों का कहना है कि जब महिला tailors की महिलाओं का नाम लेंगी तो इससे शारीरिक शोषण के मामले कम हो जाएंगे, साथ ही महिलाओं को रोजगार भी मिलेगा, जिम में भी रोजगार बढ़ेगा, योगा सेंटर्स में महिलाएं ट्रेनर्स होंगी जिससे महिलाओं और लड़कियों को जॉब्स मिलेंगे। वहीं कुछ लोगों का कहना है कि पुरुषों को महिलाओं के नाम लेने से रोकना एक ऐसा फैसला होगा जो पुरानी सोच को दर्शाता है। अब जो पुरुष स्पा सेंटर्स में काम कर रहे हैं, ब्यूटी पार्लर्स में काम कर रहे हैं, यहाँ तक कि वो बताया जा रहा है कि ब्राइडल मेकअप्स भी करते हैं, ऐसे में फैसला लागू करवाना मुश्किल हो सकता है। अब ये भी सोचिए कि कई ऐसे पुरुष गायनिक भी है, गायनोकोलॉजिस्ट भी हैं, उनका क्या होगा। अब देखने वाली बात यह है कि इस फैसले को लेकर आगे क्या होता है। लेकिन आपकी इस पर क्या राय है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।